हेलो बच्चों, कैसे हो? बच्चों, आज हम diamond और graphite के यूजेस के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है? Diamond और graphite कहाँ पे यूज़ होते हैं, ठीक है? तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम diamond लेते हैं, ठीक है? ठीक है बच्चों, diamond का आपको पता ही है, ये हार्ड होता है, ठीक है? जब ये हार्ड होता है तो इसकी हार्डनेस की वजह से इसको कटिंग और ग्राइंडिंग के पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है? मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ due to its hardness it is used for cutting and grinding, ठीक है, अदर सब्सटेंसेस। ये हार्ड होता है, इसकी हार्डनेस की वजह से इसको कटिंग और ग्राइंडिंग पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है बच्चों। एग्जांपल लेते हैं, इसमें ग्लास कटिंग के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। फिर इसको हम रॉकी लेयर में जब ड्रिलिंग करते हैं, जब होल ड्रिल करते हैं, तो वहाँ पे भी इसको इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख, लिख सकता हूँ it is also used for drilling holes in rocky layer of earth, ठीक है। ज़मीन के अंदर जब हमारे पास रॉक होता है, ठीक है, रॉक भी एक हार्ड होता है, उसमें जब ड्रिल करते हैं हम, जब होल ड्रिल करते हैं, तो वहाँ पे भी diamond का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है बच्चों। फिर उसके बाद नेक्स्ट इसका क्या यूज़ है, diamond की जो डाइज होती हैं उनको हम थिन वायर्स ड्रा करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ diamond dies are used for drawing thin wires like tungsten filament of electric bulb, ठीक है। diamond की जो डाइज होती हैं उनको हम थिन वायर्स ड्रा करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि टंगस्टन फिलामेंट जो कि इलेक्ट्रिक बल्ब में एक फिलामेंट होती है, ठीक है। ठीक है बच्चों, उसके बाद हम ये भी लिख सकते हैं कि इसको हम ज्वेलरी में भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। Diamond is also used in jewelry due to its brilliance, ठीक है। ब्रिलियंस में चमक, इसकी एक चमक होती है, इसलिए इसको ज्वेलरी में भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। उसके बाद diamond के शार्प एजेस, ये आई सर्जन के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है, ये टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है कैटरेक्ट को रिमूव करने के लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ as sharp, as sharp edged tool used by eye surgeon to remove cataract, ठीक है बच्चों। शार्प एज्ड diamond को आई सर्जन द्वारा भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, कैटरेक्ट को रिमूव करने के लिए, ठीक है। diamond को आर्टिफिशियली भी सिंथेसाइज किया जाता है, ठीक है, उसको हम सिंथेटिक diamond कहते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये थे कुछ यूजेस diamond के। अब बात करते हैं graphite की, ठीक है। अब बात करते हैं graphite की, ठीक है। तो graphite सॉफ्ट होता है, आपको पता ही है, इसलिए पाउडर graphite को हम लुब्रिकेंट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, fast moving parts of machinery में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ due to its softness Graphite powder is used as lubricant in fast moving parts of machinery. ठीक है, graphite सॉफ्ट होता है, इसकी सॉफ्टनेस की वजह से graphite पाउडर को हम लुब्रिकेंट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, मशीनरी के फास्ट मूविंग जो पार्ट्स होते हैं उनमें इसका यूज़ होता है। ठीक है, तो दूसरा यूज़ हम ये लिख सकते हैं कि इसको हम मशीनरी के पार्ट्स में भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि हाई टेम्परेचर पे ऑपरेट करती है। ठीक है, क्योंकि ये नॉन वोलेटाइल होता है इसलिए इसको हम हाई टेम्परेचर पे जो मशीनरी काम करती है उस पर भी इसको हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ due to its non volatile nature it is used in machinery operating at high temperature. High temperature पे जो मशीनरी ऑपरेट करती है उसमें भी graphite का इस्तेमाल होता है। ठीक है, क्योंकि graphite नॉन वोलेटाइल होता है। उसके बाद इसका एक और यूज़ है, इसको पेट्रोलियम के साथ मिक्स करके graphite ग्रीस बनाया जाता है। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ it is used with petroleum, it is used with petroleum to form graphite grease. ठीक है बच्चों, इसको पेट्रोलियम के साथ मिक्स करके इससे graphite ग्रीस बनाई जाती है। ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट है graphite आपको पता ही है इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। ठीक है, जब इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है तो हम ये लिख सकते हैं कि इसको हम इलेक्ट्रोड में भी यूज़ करते हैं। ठीक है, it is used in electrodes.
In dry cell and electric arc. Dry cell के अंदर जो इलेक्ट्रोड्स होते हैं उनमें इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। ड्राई सेल के अंदर जो इलेक्ट्रोड होता है उसमें graphite का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ anode in dry cell. Dry cell के अंदर जो इलेक्ट्रोड होता है उसमें इस्तेमाल किया जाता है। कौन से एनोड के लिए इस्तेमाल किया जाता है, कौन से इलेक्ट्रोड के लिए इस्तेमाल किया जाता है? एनोड के लिए, ठीक है। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, graphite को ड्राई सेल के अंदर इलेक्ट्रोड्स के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। जैसा कि मैंने एग्जांपल ली, यहाँ पे मैंने ये बताया आपको कि ड्राई सेल के अंदर जो एनोड होता है, मीन्स एनोड इलेक्ट्रोड ही होता है, ठीक है। एनोड में graphite का यूज होता है, ठीक है। इसके बाद graphite को पेंसिल में भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ also used in making the core of pencils, ठीक है, कॉल्ड एज पेंसिल लेड्स, ठीक है। graphite का इस्तेमाल पेंसिल बनाने में भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। पेंसिल की कोर बनाई जाती है जिसको पेंसिल लेड कहते हैं, ठीक है। उसके बाद इसका प्रयोग ब्लैक पेंट में भी होता है, ठीक है। ठीक है बच्चों, graphite को हम ड्राई सेल के इलेक्ट्रोड्स में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि ड्राई सेल के अंदर जो एनोड होता है, एनोड एक इलेक्ट्रोड ही है, इसमें भी इस्तेमाल करते हैं graphite को। उसके बाद उसको पेंसिल बनाने के काम में भी यूज़ करते हैं, ठीक है, पेंसिल लेड कहते हैं उसको। उसके बाद ब्लैक पेंट में भी इसका इस्तेमाल होता है, ठीक है बच्चों। तो बच्चों ये थे यूजेस diamond और graphite के, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार।